दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाले वीडियोस के बारे में आपको पता चलते रहे। हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद वीके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत। तो कल रात को फिर ये पोस्ट मैं दिखा दे रहा हूँ आपको, कुछ फोटोज जो कि एफबी के SSC के कुछ ग्रुप में शेयर हो रहा है लगातार। कल शाम को ही कुछ नए लोगों का चेहरा है इसमें। देखिए ये लोग पता नहीं चलता है कि कैसे ये लोग टायर टू में चीटिंग कर लेते हैं, जबकि नॉर्मल बंदा कोई एग्जाम देने जाता है तो पेन तक अंदर नहीं ले जाने देते हैं। इन लोगों की इतनी बड़ी रैकेट टाइप में इन लोगों का चल रहा है, लग रहा है कि टायर टू में ये लोग चीटिंग कर ले रहे हैं। तो क्या सबूत है कि इन लोगों ने टायर वन में इस चीटिंग नहीं किया होगा? यही बंदे हैं जो टायर वन में भी चीटिंग किए होंगे SSC के। SSC एमटीएस में भी ऐसे हुआ था, फिर री एग्जाम हुआ, इसका भी लगता है री एग्जाम होगा। और देखिए चार तारीख से सीएचएसएल का एग्जाम होने वाला है, तो मुझे तो डर है कि उसमें भी आपके जो नकल माफिया हैं ये अपना काम कर जाएंगे और बहुत सारे बच्चे जो हैं वो पीछे रह जाएंगे और जो फर्जी लोग हैं उनको ये पास करा ले जाएंगे। ठीक है, आगे फिर उसके बाद रेलवे का भी एग्जाम है, तो बहुत ही कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए इन लोगों पे, क्योंकि जो बच्चे, जो बच्चा सोचिए कि ग्रेजुएशन तक बीस इक्कीस साल तक इंतजार करता है कि मेरा ग्रेजुएशन पूरा होगा, फिर उसके बाद दो तीन साल चार साल तैयारी करता है कि मैं एग्जाम क्रैक करूंगा, और बाद में उसको ये सब देखने को मिले कि चीटिंग हो रही है, तो उसका तो एकदम भरोसा ही उतर जाएगा, उड़ जाएगा भरोसा जो भी संस्थाएं जो भी एग्जाम करा रही हैं उनसे और सिस्टम से। पहले SSC एमटीएस में हुआ था, फिर उसके बाद यूपीएसआई में, अब सीजीएल में भी देखने को मिल रहा है। तो कोई भी एग्जाम ये लोग छोड़ नहीं रहे हैं। ठीक है, बहुत ही दुख हुआ मुझे ये सब देख के। तो जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं प्लीज़ जहां प्रोटेस्ट हो रहा है आप वहां पे पूरा का पूरा अपना समर्थन दीजिए। क्या बोलूं मैं अब, चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ठीक है।